हेलो विवल्स मैं हूँ गोल्ड और गोल्डिस किचेन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ तो आप इस वीडियो को स्टाइण से एंड तक जरूर देखना बहुत ही मज़ा आने वाला है और यह देखें मैं एक गुलाब जवन कट करें बहुत जादा सॉफ्ट है खानें बहुत ही ज़ादा टेस्टी है तो आप इस रेस्पी को स्टाइखना था श्रेश रूपी के उसमें हम डाल देंगे लगभग आदा लीटर से भी जादा पानी तो मैंने आपे 750 समल के करीब पानी ले लिया है और अब मुझे इसमें डाल देना है लगभग 400 ग्राम की करीब चीनी आप देख सकते हैं मैंने पूरा डबबा उठा लिया है और इसमें मैं थोड़ी सी चीनी तक पकने देना है और यह जो प्रोसेस होगा यह लगभग 3-4 मिंट का होगा तो 3-4 मिंट बाद आप देख सकते हैं कि जो चीनीर पानी आपस में अच्छी तरीके से घुल गया है तो अब मैं इसमें डाल देती हूं थोड़ा सा केसर ताकि वह भी इसमें अच्छी तरीके स तो केसर यह ओप्शनल है आप चाहें तो डालिए अदरवाइस आप स्किप कर सकते हैं केसर डालने से जो गुलाब जामुन होता है यह लिंचा उतास का कलब बहुत अच्छा आता है तो लगबग हम यह पे 10-12 लच्छे हम यह आपे केसर के आड़ कर देंगे और इसी किसास करके देखें हलका सा चिपचिपा होना चाहिए बहुत लोग क्या करते हैं इससे एक तार की चाशनी बिल्कुल नहीं बनाना है क्योंकि जैसे थंड़ा होगा अपने अब थीक हो जाएगा तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आप चाशनी की देख सकते हैं उसका कलर चेंज ह हो गया है और हलका सा चिपचिपा हो गया और इतने ही रखना है तभी जो गुलाब जामुन अच्छी तरीके से फूलेंगे कभी कवर बीच में गुटली हो जाता है इसी वज़े से एक तार की चाशनी बिल्कुल बनाना है तो आईए अब हम फटा फट से गुलाब जामुन बना लेते हैं आप लिंचा भी बोल सकते हैं शेप मैंने लिंचा वाला ही दिया था तो मैंने पर बड़ा सा बरतन ले लिया है और अब इस थाले में एड़ करने वाले हूं गुलाब जामुन का पकेट जो की बहुत यह साइन सब को मार्केट में मिल जाता है मार्केट में अलग अलग ब्रैंड के आप गुलाब जामुन के पकेट मिलते हैं आप उसे यूस कर सकते हैं बट मैंने तो सिफ सूजी से बनाया था मैदे से बनाया है मिल पाउडर से बनाया है ब्रेट से बनाया है अलग अले तरीके कि मैंने गुलाब जामुन बना करके तैयार के यह फ तुछ जाएं तो कोशिश करें के अप से हलका सा गीला बनाए कि बहुत लोग पैकट्ट यूजे करते हैं लेकिन उन्हें समझ भीन आता है कि यो इसका डो है कैसे बनाया जाए तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मैंने इस डो में थोड़ा सा दूद जादा डाला है ताकि हलका सा गीला हो जाए और आप देख सकते हाथों पे काफे स्टिकी हो रहा है और चिपक रहा है तो बहुत लोग क्या करते हैं हाथों पे घी लगाते हैं बट घी आप बिल्कुल मत हो जाए तो यह देके अगार है और अब मैं फटा फट से गुलाःब जामुन का बनाना है तो बनाना है तो मैं ने मेक्षर में एकिंटर गीला है और बांट अच्छा वनता है तो अपने हाथों पर चाहें तो थोड़ा सा गिहलाना घी लगाईए पानी ये दूद लगाना दूद लगाए मैं आपके कुछ नहीं लगाने वाली मैं अपने सुखे हाथों से इस तरीके से से राउंड शेप देते हुए इसे इस तरीके से सिलेंड्रिकल शेप दे दूँगी ये देखे एक दम पॉफेक्ट इसी तरीके से मैं बना करके तयार करना है और ये देखे आप जाम उनके डो को सिलेंड्रिकल शेप दे करके लेंचा का शेप दे दूँगी बहुत लोग इसे राउंड शेप बनाते हैं तो राउंड शेप अगर आपको बनाना है तो आप ऐसे भी बना सकते हैं मुझे ये वाला शेप बहुत जादा पसंद है तो ये देखे इसी हम थोड़ा थोड़ा करके इसे तयार कर लेंगे तो लीजे हमने आपे डो को इदम अच्छा सिलेंड्रिकल शेप दे दिया है तो आप बार यह इसे फ्राइ करने की और इस लेंचा को फ्राइ भी कैसे करना है इसका मैं आपको सई तरीका बताऊंगी तो चले फटा-फट से आप बार यह फ्राइ करने की तो फ्राइ करने के लिए मैंने आप ले लिया एक नॉन्स्टिक पैन आप यहां पर अल्मिनियम की कढ़ाई का स्टमाल भी कर सकते हैं मैंने नॉन्स्टिक कढ़ाई का स्टमाल किया है फ्लेम को करेंगे और इसमें हम डाल देंगे ओल हमने यानि की लेंचा की पीसिस को डाल देंगे एकदम पॉफेक्ट और थोड़ी देर बाद आप देखेंगे यह अपनी आप नीचे तले को छोड़ करके उपर आ जागा यह देखे एकदम पॉफेक्ट इस तरीके से फूल जाएगा तो अब मैं स्पून के सहारे इसे अच्छी त टार्क रहे हैं तो यह देखेंगे पॉफेक्ट का अगया है इसी तरीके से तरीके से डार करना था अगर आप आप यहां पर काला जाम बनाना चाहते हैं तो आप दो मेंट लिए विल्म को हाइक कर दीजे और इसे पकने दीजे उसका फिल्म को आफ कर दिजे बहुत ही आसा निकालते हुए इसे एक ट्रांसवर कर लेती हूं बहुत अच्छी तरीके से ये फ्राइवाइस का कलर बहुत ही अच्छा है तो यह लिज़े मैं आप अपे सारे गुलाब जामुन को यानिकी लेंचा के पीसेज को मैंने इहां पर ट्रांस्वर कर लिया है तो अब बारे इसे चासनी में डालने की, तो चासनी में मैं कैसे डालना है ये भी मैं आपको बताती हूँ, चासनी ये वो हमारी हलकी गरम है, अगर आपकी चासनी थंडी हो गई हो तो आप उसे हलका गरम कर लिजे, फिर आप उसमें इनके पीसेज को आड करिए, एक दम पॉफेक्ट, और अब म ना जादा टेस्टी दिख रहा है, जो चासनी है वो कम हो गई है, और जो गुलाब जामुने वो अच्छी तरीके से फूल गए है, आप लेंचा भी बोल सकते हैं इसे गाइस, तो चलिए फटा-फट से ना, अब मैं इसे एक बरतन में ट्रांसर करती हूँ, और फटा-फट तो चलिए इसके उपर थोड़ी सी चासनी डाल देते हैं, और इसे थोड़ा साम कानिश करेंगे, रोस पैटल और सिल्वर बॉल के साथ, आप इस्ता के साथ भी से कानिश कर सकते हैं, और अब मैं एक लेंचा को कट करके दिखा रहे हूँ, और ये देखे गाइस, वाओ, ब बिल्कुल कोई गुटली नहीं है, बहुत ही सॉट बना है, खाने में बहुत ज्यादा अमेजिंग है, तो आप भी गिट्स के पैकेट का अगर इस्तिमाल करना चाहते हैं, तो आप बना सकते हैं, या फिर आप सूजी से, ब्रेट से, मिल्क पावडर से भी गुलाब जामु आप इस रेस्पी को जरूर ट्राय करें, और कॉमेंट जेक्शन में लिग करके बताना कि आपको रेस्पी कैसी रगी, आप उसकी पिकने ट्राय करने के बाद इंस्ट्रागरम पर मुझे टैग भी कर सकते हैं, वीडियो पसंद आने पर एक लाइक जरूर देदीजे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में चुटास बेला करने को से प्रेस करना बिल्कुल ना भूले, ताकि आने वाले मेरे नेप डेट आप तक सबसे पहले पहुंचे, तैंकी फर चिंग गोल्डिस कीचन बबाई फ्रेंस, मैं जल दिम लोगे आपके लिए और भी नेने से रेस्पी लेकर के, तब तक के लिए मैंसे इंजॉय करती हूँ और आप देखते रे गोल्डिस कीचन बबाई